ख्वाहिशों का कैदी हूँ, मुझे हकीकतें सजा देती हैं। आसान चीज़ों का शौक नहीं, मुझे मुश्किलें ही मजा देती हैं। हेलो दोस्तों, मैं Kamal Singh स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel study with punahur में। दोस्तों, आपने एशिया महाद्वीप और यूरोप महाद्वीप पढ़ लिया, आज हम पढ़ेंगे अफ्रीका महाद्वीप। देखिए दोस्तों, अफ्रीका महाद्वीप क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है, दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप है, दूसरे नंबर का। सबसे पहले आप जानते हैं जनसंख्या में एशिया महाद्वीप जिसमें हम रहते हैं, जिसमें हमारा देश भारत है। दूसरे नंबर में अफ्रीका, क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों में है दोस्तों। तो हम प्रश्न वाइज पढ़ते हैं जिस तरह हम रोज पढ़ते हैं। अभी हम हर महाद्वीप की बेसिक जानकारी पढ़ रहे हैं। बेसिक जानकारी में उसके देश, कितने देश हैं, सब चीज़ें। इसके बाद नदियां, पर्वत, पठार का अलग टॉपिक होगा। इसमें हम बेसिक जानकारी, सामान्य जानकारी किसी भी महाद्वीप की, केवल परिचय। लेकिन इससे भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षाओं में अक्सर बेसिक से पूछे जाते हैं। प्रश्न बेसिक होते हैं लेकिन हमें पता नहीं होता, इस कारण हमें कठिन लगते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल और जनसंख्या में दूसरा सबसे बड़ा बड़ा महाद्वीप कौन सा है? दोस्तों, क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप, जिसके बारे में हम आज पढ़ रहे हैं। <coughs> क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश, क्षेत्रफल की दृष्टि से दोस्तों सबसे बड़ा देश है अल्जीरिया। देखिए, आपको मैं मैप में बताऊं, ये है अफ्रीका महाद्वीप, यहां से ये, यहां से ये, ये दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप है पूरा। इसमें मैंने बताया कि अल्जीरिया क्षेत्रफल की दृष्टि से है अल्जीरिया, और जनसंख्या की दृष्टि से है नाइजीरिया। ये है दोस्तों नाइजीरिया, ये है अल्जीरिया। अल्जीरिया दोस्तों क्षेत्रफल में है, ये मोरक्को के पास, मोरक्को लीबिया के बीच में है, और नाइजीरिया दोस्तों यहां पर है। जनसंख्या में नाइजीरिया और क्षेत्रफल में अल्जीरिया। और विश्व में दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से अफ्रीका महाद्वीप है। ये हो गया आपने क्षेत्रफल की दृष्टि से बड़ा देश अल्जीरिया और जनसंख्या में बड़ा देश नाइजीरिया जान लिया। अब आप जान लीजिए क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा सेशेल्स। सेशेल्स एक देश है दोस्तों, द्वीपीय देश है। मैं आपको बता दूं कि अफ्रीका महाद्वीप में कुल पचपन देश हैं दोस्तों, जिसमें से उनचास मुख्य भूमि में, मुख्य भूमि का मतलब कि एक दूसरे से सीमा बनाते हुए जुड़े हुए हैं, और छह द्वीपीय देश है। द्वीपीय देश का मतलब इसके नीचे इधर अटलांटिक महासागर है, पश्चिम में अटलांटिक महासागर और पूर्व में हिंद महासागर है दोस्तों। पचपन देश अफ्रीका में है, जिसमें उनचास मुख्य भूमि में और छह द्वीपीय देश हैं।
अफ्रीका महाद्वीप के पचपन देश मैं आपको बता रहा हूं, आप जरा ध्यान से एक बार सुनिए। यहां से हम चलते हैं पश्चिमी सहारा से। पश्चिमी Sahara Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, मिस्र, Sudan, Chad, Niger, Mali, Mauritania, Senegal, Senegal, Gambia, Guinea Bissau, New Guinea, Sierra Leone, Liberia, Ivory Coast, Ghana, Togo, Benin, Burkina Faso, Nigeria, Cameroon, मध्य अफ्रीकी गणराज्य, दक्षिणी दक्षिणी सूडान, विश्वरेखी गिनी, गैबोन, कांगो, कांगो गणराज्य, Burundi, Rwanda, Uganda, Angola, Zambi, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Namibia, Botswana, दक्षिण Africa, Lesotho, Swaziland, Mozambique, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Somalia, Djibouti, Eritrea, Madagascar, Mauritius, Seychelles, Comoros, Sao Tome Principe, Cape Verde. दोस्तों मैंने आपको अफ्रीका महाद्वीप के पचपन देश सुनाए, मुझे याद हैं। अब देखिए अफ्रीका महाद्वीप मैंने आपको बताया कि अगर कोई पूछे कि पूरे अफ्रीका महाद्वीप में कुल कितने देश हैं, कुल कितने देश, तो दोस्तों आपका उत्तर होगा पचपन। अगर कहा जाए कि अफ्रीका महाद्वीप में मुख्य भूमि, मुख्य भूमि में कितने देश हैं, मुख्य भूमि में कितने देश हैं, तो उनचास और छह देश दोस्तों द्वीपीय हैं। मतलब छह देश द्वीपों के रूप में चारों ओर जल से, मैंने आपको बताया था द्वीप की परिभाषा कि वह भूखंड जो चारों ओर जल से घिरा हो द्वीप कहलाता है। तो छह देश दोस्तों द्वीपों के रूप में है अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर में। मैंने आपको बताया था मेडागास्कर हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप, यह अफ्रीका महाद्वीप का ही एक देश है दोस्तों मेडागास्कर। आपने अफ्रीका महाद्वीप के देश पढ़े, पचपन देश कुल, मुख्य भूमि में उनचास और छह द्वीपीय देश। द्वीपीय देश तो दोस्तों कौन कौन से हैं? द्वीपीय देश आप लिख लीजिए, द्वीपीय देश दोस्तों छह हैं। कौन कौन से? Madagascar, Mauritius, Seychelles, Comoros, Sao Tome Principe, Cape Verde. आप लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण अफ्रीका महाद्वीप से प्रश्न पूछा जाता है, विश्व का एक ऐसा महाद्वीप जिससे तीनों रेखाएं गुजरती हैं, कौन कौन सी रेखाएं? मैंने आपको बताया था पृथ्वी ऐसे सही से नहीं बन पा रहा, लेकिन आप समझिए पृथ्वी है, ये पृथ्वी के बीचों बीच हो गई जीरो डिग्री अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री को कहते हैं साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा, और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में मकर रेखा। ये अक्षांश रेखाओं की बात कर रहा हूं मैं। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी उत्तरी अक्षांश रेखा जिसे कर्क रेखा कहते हैं, और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा जिसे मकर रेखा कहते हैं। ये तीनों रेखाएं अफ्रीका महाद्वीप से निकलती हैं, गुजरती हैं। विश्व का एक ऐसा महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएं गुजरती हैं, बाकी कोई ऐसा महाद्वीप नहीं है जिससे तीनों रेखाएं गुजरती हों। हम देखते हैं दोस्तों, ये देखिए सबसे पहले ये जीरो जीरो डिग्री अक्षांश, जीरो डिग्री आप वहां से देख लीजिए, ये हो गया, ये हो गई कर्क रेखा, ये कर्क रेखा, ये साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश मकर रेखा, और ये हो गई आपकी भूमध्य रेखा। ये।
देखिए दोस्तों, कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा तीनों रेखाएं गुजरती हैं। और एक प्रश्न इससे और पूछा जाता है कि कौन सा महाद्वीप चारों गोलार्धों में फैला है। कहने का मतलब क्या? कहने का मतलब ये, देखिए पृथ्वी का आधा गोलार्ध का मतलब गोला का आधा गोलार्ध, पृथ्वी का आधा भाग उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, पश्चिमी गोलार्ध, पूर्वी गोलार्ध। यह दोस्तों चारों गोलार्धों में फैला महाद्वीप है। आप लोगों ने इससे जान लिया क्योंकि जीरो डिग्री अक्षांश के ऊपर दोस्तों उत्तरी गोलार्ध कहलाता है और जीरो डिग्री के नीचे दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। तो ये हो गया दक्षिणी गोलार्ध, ये हो गया उत्तरी गोलार्ध। और जीरो डिग्री देशांतर भी दोस्तों, ये देखिए जीरो डिग्री देशांतर इसके बीचों बीच, मतलब बीचों बीच नहीं, पश्चिमी साइड से गुजरती है। यह महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जो चारों गोलार्धों में विस्तृत है, चारों गोलार्धों में फैला हुआ है। इसका क्षेत्रफल चारों गोलार्धों में है, उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध। दोस्तों चारों गोलार्धों में इसका विस्तार है। इतने प्रश्न हमने पढ़ लिए, चलते हैं और कुछ प्रश्नों पर। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, इनको आप लिख जरूर लीजिए। दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन, अफ्रीका महाद्वीप के कितने देशों से भूमध्य रेखा गुजरती है। मैंने आपको बताया कि दुनिया का एक ऐसा महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएं, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा तीनों गुजरती हैं। तो अगर तीनों गुजरती हैं तो उसमें कुछ देश पड़ते होंगे। दोस्तों अक्सर ये पूछ लिया जाता है, देशों में आपको कंफ्यूजन हो जाती है, विकल्प में पूछ लिया जाए निम्न में से कौन सा देश नहीं गुजरता। तीन देश दे दे, दे देगा जो गुजरने वाले, एक ऐसा देश दे दिया जाएगा जो नहीं गुजरता, आसपास का होगा, आपको लगेगा हाँ ये तो वहां पर आसपास था, तो आप टिक कर देंगे, हो सकता है आपका गलत भी हो जाए। देखिए आपको बिल्कुल रट लेना है। अफ्रीका महाद्वीप के सात देश दोस्तों भूमध्य रेखा यानी जीरो डिग्री अक्षांश से गुजरते हैं। सात देश जीरो डिग्री अक्षांश में पड़ते हैं। कौन कौन से देखिए, Sao Tome Principe, Cape Verde, Gabon, Congo, Congo गणराज्य और युगांडा, केन्या, सोमालिया। कौन कौन से एक बार ध्यान से देखिए, Sao Tome Principe, Cape Verde, Gabon, Congo, Congo गणराज्य, युगांडा, केन्या, सोमालिया। आपको बिल्कुल रट लेना है कि कौन से सात देश अक्षांश रेखा से गुजरते हैं। सात देश Sao Tome Principe, Cape Verde, Gabon, Congo, Congo गणराज्य, युगांडा, केन्या, सोमालिया। अब दोस्तों चलते हैं हम कर्क रेखा पर। कर्क रेखा, कर्क रेखा वही कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो हमारे भारत देश के बीचों बीच से होकर गुजरती। मैंने आपको पढ़ाया था हमारे देश भारत से बीचों बीच से होकर कर्क रेखा गुजरती है, जिसमें हमारे भारत के आठ राज्य कौन कौन से, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम गुजरते हैं। इसी तरह यह अफ्रीका, पूरे अफ्रीका महाद्वीप के लगभग बीचों बीच से होकर, मैंने बीचों बीच तो नहीं कह सकते, उत्तर उत्तर से होकर गुजरती है, उत्तरी भाग से होकर गुजरती है। इसमें दोस्तों कितने देश पड़ते हैं? आठ देश। कौन कौन से वो आठ देश हैं जो कर्क रेखा जिनसे गुजरती है? देखिए, पश्चिमी सहारा, मॉरिटानिया, माली, कहीं कहीं मॉरिटानिया या मॉरिटानिया कोई भी मिल सकता है, कंफ्यूज ना होइए। पश्चिमी सहारा, Mauritania, Mali, Algeria, Niger, Libya, मिस्र। कितने हुए दोस्तों? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, दो, सात देश गुजरते हैं, सात देश। मैंने आपको बताया कि जब आप पढ़ते हैं विश्व मानचित्र, जब भी आप पढ़ें तो आप अपने साथ या तो विश्व का एक मैप इस तरह का लेकर रखें या एक एटलस आती है, दो सवा दो सौ रुपए की एक एटलस आएगी, उसमें विश्व के सभी देशों महाद्वीपों का मानचित्र बढ़िया दिया होता है। आप जब पढ़ें तो बगल में अपना एटलस में देखते रहें, क्योंकि यहाँ से दिख नहीं पाएगी। जैसे मैंने बता दिया कि भूमध्य रेखा से सात देश गुजरते हैं, तो आप लोग उसमें देखिए, पहले भूमध्य रेखा देखिए, फिर देखिए कि सात देश गुजरते हैं या नहीं गुजरते हैं और कौन कौन से सात देश गुजरते हैं। देखिए, कर्क रेखा में आपने देख लिया, भूमध्य रेखा में सात देश, कर्क रेखा में सात देश। भूमध्य रेखा में कौन कौन से? Sao Tome Principe, Cape Verde, Gabon, Congo, Congo गणराज्य, युगांडा, केन्या, सोमालिया। और अफ्रीका के कर्क रेखा में कितने? सात। पश्चिमी सहारा, Mauritania, Mali, Algeria, Niger, Libya, मिस्र। अब देखते हैं दोस्तों मकर रेखा। मकर रेखा किसे कहते हैं? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश कहने का मतलब कि भूमध्य रेखा से नीचे दक्षिण की ओर साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश रेखा को हम मकर रेखा का नाम दिया गया है, मकर रेखा कहते हैं। उसमें दोस्तों मकर रेखा में गुजरते हैं चार देश। मकर रेखा चार देशों से होकर गुजरती, कौन कौन से? मोजाम्बिक, नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका। कौन कौन से? नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका, मोजाम्बिक। आप लोग देख लीजिए, आपको कितने देश याद हो गए? सात, सात, चौदह, चार, अठारह देश आपको याद हो जाना चाहिए। चार देश से मकर रेखा, सात देश से भूमध्य रेखा और सात देश से कर्क रेखा। मकर रेखा कितने देश है? सो चार। कौन कौन से? नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका, ये सभी नीचे के देश है। ये देखिए, नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका, मोजाम्बिक, चार देशों से नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका, मोजाम्बिक, नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका, मोजाम्बिक। अब देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका, अफ्रीका का सींग कहा जाता है ये वाले भाग को, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये यहाँ से हॉर्न ऑफ अफ्रीका, अफ्रीका की सींग जैसा लग रहा है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका इंग्लिश में और हिंदी में अफ्रीका की सींग कहते हैं। दोस्तों पूछा जाता है कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में निम्न में से कौन सा देश शामिल है अथवा नहीं शामिल है। अगर नहीं शामिल है आएगा तो तीन देश उसके होंगे, एक कोई दूसरा देश होगा नहीं शामिल है। अगर कह दिया कि कौन से शामिल है तो तीन नहीं होंगे, एक कोई दिया होगा जो शामिल है। कौन कौन से शामिल है हमको पता होना चाहिए, तभी तो हम सही उत्तर का चुनाव कर पाएंगे।
देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका या अफ्रीका की सींग में चार दोस्त, चार देश शामिल है दोस्तों। कौन कौन से? सोमाली, जिबूती, इरिट्रिया, इथियोपिया। कौन कौन से? Somali, Djibouti, Eritrea, Ethiopia। फिर से Somali, Djibouti, Eritrea, Somalia, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Somalia, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, चार देश। दोस्तों कुछ प्रश्न और हैं, देखते हैं। दोस्तों प्रश्न है, मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी। मकर रेखा आपको पता है कौन सी? मकर रेखा पृथ्वी, ये हो गए भूमध्य रेखा, ये कर्क रेखा, ये मकर रेखा। साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश मकर रेखा को काटने वाली, यानी दो बार काटने वाली कौन सी नदी दोस्तों? लिम्पोपो। अफ्रीका में एक नदी है लिम्पोपो नाम है, वह मकर रेखा को जैसे ऐसे मान लीजिए दो बार काट रहे, जैसे ऐसे और एक बार ऐसे, मकर रेखा को दो बार काटने वाली अफ्रीका की कौन सी नदी है? लिम्पोपो। मकर रेखा को दो बार काटती है लिम्पोपो नदी, अफ्रीका की नदी है ये। विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खान, दोस्तों हीरा आप लोग जानते होंगे बहुत ही बहुमूल्य धातु है और सबसे कठोर धातु भी हीरा है। हीरे की सबसे बड़ी खान यानी विश्व में, दुनिया में हीरे की सबसे बड़ी खान दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप में है। कहाँ है? किम्बरले की खान, नाम है किम्बरले की खान, दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका देखिए, ये है दक्षिण अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप में नीचे सबसे सबसे दक्षिणी देश दक्षिण अफ्रीका। विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खान कौन सी तथा कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर होगा, खान का नाम है जो खान है किम्बरले, किम्बरले। अब कहाँ है, किस देश में है दोस्तों? दक्षिण अफ्रीका में। ये प्रश्न आपने पढ़ लिया, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इनको आप जो है लिखते जाइए, परीक्षाओं में अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। किम्बरले की खान दक्षिण अफ्रीका। विश्व में सर्वाधिक लौंग उत्पादन कहाँ होता है? लौंग आपने जाना जानते होंगे, जो पान मसाला में लौंग पड़ती खाने वाली, तो विश्व में सर्वाधिक उत्पादन भी दोस्तों अफ्रीका में ही किया जाता है। देखिए हीरे की खान सबसे बड़ी अफ्रीका महाद्वीप, लौंग का उत्पादन सबसे ज्यादा दुनिया में अफ्रीका में होता है, अफ्रीका के जंजीबार और पेम्बा द्वीप में। आप लोगों ने, मैंने आपको बताया द्वीप, द्वीप बहुत सारे द्वीप हैं, छह द्वीपीय देश हैं, उनमें से कुछ छोटे छोटे द्वीप हैं। उनमें से अफ्रीका के जंजीबार और पेम्बा द्वीप में दोस्तों दुनिया की या विश्व की सबसे ज्यादा लौंग उत्पादन की जाती है, यानी लौंग का उत्पादन सबसे ज्यादा अफ्रीका के जंजीबार और पेम्बा द्वीप में किया जाता है। मेगा मेडागास्कर द्वीप को मोजाम्बिक से कौन अलग करता है? आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि ये है मेडागास्कर और ये है मोजाम्बिक, इन दोनों देशों को आपस में अलग कौन करता है? कौन दोस्तों? मोजाम्बिक चैनल कैसे अलग करता है? चैनल, जल संधि आपने सब पढ़ा होगा, ये क्या होता है। देखिए दो भूखंडों को अलग करने वाली, दो भूखंड, जैसे ये हो गया मान लीजिए मोजाम्बिक और ये है मेडागास्कर, इन दोनों को अलग, यानी दो बड़े भूखंडों को अलग करने वाली तथा दो जलराशियों को मिलाने वाली जो रेखा है या जल है उसको सकरी जल संधि या चैनल, बहुत सारे नाम दिए जाते हैं। जल डमरू मध्य, देखिए मोजाम्बिक और मेडागास्कर आपस, आपस, आपस में अलग हो रहे हैं और इधर का जल, इधर का जल, ये दोनों एक मिल रहे हैं। तो इसकी परिभाषा हुई चैनल की कि दो बड़े भूखंडों को अलग करने वाली तथा दो बड़ी जलराशियों को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसको हम जल डमरू मध्य, चैनल, कई नामों से पुकारते हैं। तो दोस्तों मोजाम्बिक देश को मेडागास्कर देश से कौन अलग करता है? मोजाम्बिक चैनल। अब देखिए विश्व की सबसे लंबी नदी, आपने पढ़ा होगा कि विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। लेकिन आप ये भी जान लीजिए कि जो नील नदी है विश्व की सबसे लंबी नदी, वो अफ्रीका महाद्वीप से ही निकलती है दोस्तों। अफ्रीका महाद्वीप में ही विश्व की सबसे लंबी नदी है जिसका नाम है नील नदी। नील नदी, अब नील नदी की चर्चा हो रही तो आप उसका उद्गम और मुहाना तो जान ही लीजिए। उद्गम दोस्तों विक्टोरिया झील, मतलब कहाँ से निकलती है? अफ्रीका महाद्वीप के विक्टोरिया झील से नील नदी निकलती है। आप सोचते होंगे झील छोटी सी होगी, इतनी बड़ी नदी, छोटी झील है, बहुत विशाल का है, बहुत बड़ी झील है विक्टोरिया झील इसका नाम है। नील नदी इसी झील से निकलती है। और मुहाना अंत कहाँ होता है दोस्तों? भूमध्य सागर में। भूमध्य सागर कहाँ है? ये है भूमध्य सागर। ये देखिए यूरोप और अफ्रीका और एशिया तीनों महाद्वीप यहाँ पर हैं, इसके बीच में भूमध्य सागर है। भूमध्य से सागर में मैंने आपको बताया था कि जब यूरोप और एशिया पढ़ रहे थे कि यूरोप से एशिया कौन अलग करता है, तो यूराल पर्वत, कैस्पियन सागर, काला सागर और भूमध्य सागर। वही भूमध्य सागर दोस्तों, उसी भूमध्य सागर में नील नदी का अंत होता है। मुहाना उसी भूमध्य सागर में है और उद्गम विक्टोरिया झील और विश्व की सबसे लंबी नदी है। दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप में एक वीडियो और बनेगा। अफ्रीका महाद्वीप में बहुत सारे तथ्य हैं, बहुत फैक्ट हैं जो परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आप लोगों ने इतना पढ़ लिया, अब जो है अगले वीडियो में हम आपको मिलेंगे। अगले वीडियो में भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने मित्रों को जरूर शेयर किया करिए और चैनल को, वीडियो को पूरा देखा करिए दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।